नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। उसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। इसके बाद में हम लोग बात करेंगे पुलिस भर्ती बोर्ड ने जारी किए नोटिस, और लास्ट में हम लोग बात करने वाले हैं संतानवे हजार शिक्षक भर्ती की। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें, और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं और बात करते हैं UPPSC की। आज सुबह के बहुत सारे समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी दी गई थी कि पीसीएस के पदों पर लेटरल एंट्री से नियुक्ति का प्रस्ताव प्रदेश सरकार प्रशासनिक सेवाओं में सुधार को लेकर के कई नए कदम पर विचार कर रही है और इसमें पीसीएस अधिकारियों के 10% रिक्त पदों पर अन्य विभागों से स्थानांतरण सेवा व लेटरल एंट्री के माध्यम से पेशेवरों की नियुक्ति का प्रस्ताव भी शामिल है। इसको लेकर के सोशल मीडिया पर चर्चाएं तेज हो गई थी कि पीसीएस की जो पद हैं वो कम हो जाएंगे, लेटरल एंट्री होगी जिस तरीके से UPSC की भर्तियों में होने लगा है। उसी के क्रम में आज नियुक्ति विभाग के द्वारा एक विज्ञप्ति जारी की गई है जिसमें स्पष्ट किया गया है कि किस तरीके से पीसीएस के पदों पर भर्ती होती है और किस तरीके से पीसीएस के पदों पर भर्ती होगी। समाचार पत्रों के माध्यम से जो जानकारी दी गई है उसका खंडन किया गया इस प्रेस विज्ञप्ति के द्वारा। इसमें लिखा कि विभिन्न समाचार पत्रों में राज्य सरकार प्रशासनिक सेवाओं में सुधार को लेकर के कई नए कदम पर विचार कर रही है के संबंध में समाचार प्रकाशित हुआ है तथा पीसीएस अधिकारियों के रिक्त पदों पर अन्य विभागों से सेवा स्थानांतरण व लेटरल एंट्री के माध्यम से पेशेवरों की नियुक्ति का समाचार भी प्रकाशित हुआ है। और मैंने सुबह की वीडियो में ही इसको प्रमुखता से दिखाया था और मैंने आप लोगों को बताया था कि शायद ये भी एक कारण हो सकता है कि पीसीएस के पदों का जो विज्ञापन है, अधियाचन है, वो विभिन्न विभागों द्वारा नहीं आ रहा है। मैंने आपको जो 11 तारीख को जो मीटिंग हुई थी उसका विवरण भी दिखाया था और ये कहा था कि ज़्यादातर जो अधियाचन आए हैं वो स्पेशल पदों के आए हैं और जो एसडीएम के जो अधियाचन है वो अभी तक नहीं आया है और जो महत्वपूर्ण अधियाचन है वो अभी तक उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में नहीं आए हैं। इसीलिए पीसीएस का जो विज्ञापन है 2022 का प्री का अभी तक जारी नहीं हुआ है। उसी का यहाँ पर स्पष्टीकरण दिया गया है। नीचे यहाँ पर लिखा है कि लेटरल एंट्री के माध्यम से पेशेवरों की नियुक्ति का समाचार समाचार पत्रों में दिया गया है। इस संबंध में स्पष्ट करना है कि उत्तर प्रदेश सिविल सेवा के अधिकारियों की नियुक्ति उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग और प्रयागराज के माध्यम से 50% सीधी भर्ती होती है और 50% पदोन्नति के द्वारा होती है। ज्यादातर विभागों में इसी तरीके से भर्तियां होती हैं। नीचे यहाँ पर लिखा कि पीसीएस संवर्ग में सृजित कुल पदों के सापेक्ष रिक्तियों की संख्या अवधारित करते हुए सीधी भर्ती एवं प्रोन्नति के माध्यम से भर्ती हेतु अधियाचन प्रतिवर्ष उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज को प्रेषित किया जाता है। तत्पश्चात लोक सेवा आयोग प्रयागराज द्वारा रिक्त पदों के सापेक्ष तैनाती हेतु की गई संस्तुति के क्रम में नियुक्ति करता है। उपरोक्त की भांति वर्तमान चयन 2021-22 के सापेक्ष डिप्टी कलेक्टर, ये देखिए इसी की बात मैं कर रहा था बार बार और यही बात मैं प्रमुखता से उठा रहा था जो यहाँ पर बताई गई है। डिप्टी कलेक्टर एसडीएम का अधियाचन अभी तक नहीं आया था। मैंने कहा था कि 16 तारीख तक अधियाचन नहीं आया है। वहां पर यह कहा गया है कि उन सीधी भर्ती के माध्यम से चयन हेतु उनतालीस रिक्तियों एवं प्रोन्नति के माध्यम से चयन हेतु तिहत्तर रिक्तियों का अधियाचन 22 फरवरी 2022 को उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज को प्रेषित किया जा चुका है। तो ये उनतालीस सीटें एसडीएम की और जुड़ गई हैं, ये डिप्टी कलेक्टर की जो भी कहें ये और जुड़ गई हैं, जो पिछला अधियाचन लगभग डेढ़ सौ पदों का आया था। और ये कहा गया था समाचार पत्रों के माध्यम से लोक सेवा के द्वारा कि जब तक ढाई सौ पदों का अधियाचन नहीं हो जाएगा तब तक विज्ञापन नहीं निकालेंगे। तो अब जो संख्या है वो 200 से ज़्यादा पहुंच गई है। हो सकता है कि अब उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का जो नोटिफिकेशन है प्री का पीसीएस का वो जल्द जारी हो जाए। फिलहाल यहाँ पर इन्होंने ये स्पष्ट किया है कि जो लेटरल एंट्री के द्वारा भर्ती की जो बातें हैं वो गलत है, इस तरीके की कोई भी भर्ती नहीं होगी। हाँ, जो पीसीएस में जो उच्च कैडर के जो पद हैं जो कुछ खाली हैं वहां पर अन्य विभागों के द्वारा कुछ दिनों के लिए वो भरे जाएंगे। लिखा हुआ है कि पीसीएस में विगत कुछ वर्षों में पीसीएस संवर्ग की सीधी भर्ती के क्रम में अधिकारी कम अधिकारीगण चयनित होने के कारण पीसीएस संवर्ग के उच्च वेतनमान के पद पर जो पद हैं वो रिक्त हैं। इन रिक्त पदों के सापेक्ष विभिन्न विभागों में पीसीएस संवर्ग हेतु सृजित पदों पर तैनाती हेतु पीसीएस संवर्ग के अधिकारी उपलब्ध न होने तक विभागीय अधिकारियों को तैनात किए जाने के विकल्प पर विचार किया जा रहा है। नियुक्ति विभाग में यानी प्रतिनियुक्ति इत्यादि पर नियुक्ति विभाग में पीसीएस संवर्ग में अन्य विभागों से सेवा स्थानांतरण व लेटरल एंट्री के माध्यम से पेशेवरों की कोई भी नियुक्ति के जो प्रस्ताव है वो नहीं है। ये सफाई दे दी गई है आ, मदन सिंह गर्ब्याल विशेष सचिव नियुक्ति विभाग उत्तर प्रदेश शासन के द्वारा ये क्लियर किया गया है कि उसी विभाग के कर्मचारी होंगे और वो भी केवल कुछ समय के लिए होंगे। और जो लेटरल एंट्री वाली बात है वो पूरी तरीके से गलत है, ऐसा कोई भी विचार यहाँ पर नहीं। अगली सूचना है पुलिस भर्ती बोर्ड ने जारी की है नोटिस। ये देखिए लिखा है उत्तर प्रदेश पुलिस रेडियो संवर्ग में प्रधान परिचालक प्रधान और प्रधान परिचालक यांत्रिक के पदों पर जो भर्ती चल रही थी उसकी जो लास्ट डेट है वो बढ़ा दी गई है। 22 फरवरी यहाँ पर डेट पड़ी हुई है और ये लिखा हुआ है कि 28 फरवरी तक ऑनलाइन जो आवेदन है वो आमंत्रित किए गए हैं। ये देखिए 6 जनवरी के अंतर्गत जो विज्ञापन जारी हुआ था 28 फरवरी तक ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। उक्त पदें हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्रों को भरे जाने के लिए वांछित प्रमाण पत्र बनवाने में कोविड 19 महामारी उत्तर प्रदेश विधानसभा सामान्य निर्वाचन 2022 के कारण अभ्यर्थियों के समक्ष आ रही इस समस्याओं को दृष्टिगत रखते हुए ऑनलाइन फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो पंद्रह दिवस बढ़ा दी गई है। अब आप लोग पंद्रह मार्च तक आवेदन कर सकते हैं। तो ये जो लास्ट डेट है वो बढ़ा दी गई है। अगर आप लोग भी योग्यता रखते हैं तो इसके लिए आवेदन लग, कर सकते हैं। इसी तरीके से कुछ और विभागों से भी भर्तियाँ, पुलिस विभाग में कुछ और भी पद पदों पर भर्तियां आई थी, उनकी भी लास्ट डेट बढ़ा दी गई। जैसे सहायक परिचालक की एक अलग से भर्ती भी आई थी, इसकी भी लास्ट डेट 28 फरवरी थी, तो इसकी भी लास्ट डेट जो है वो बढ़ा दी गई है, 15 मार्च कर दी गई है। एक रेडियो संवर्ग में ही कर्मशाला कर्मचारी के पदों पर भर्ती आई हुई थी। चूंकि आचार संहिता के पहले तीन चार भर्तियों के जो नोटिफिकेशन है वो पुलिस भर्ती प्रोन्नत बोर्ड के द्वारा जारी किए गए थे और उन सभी की जो लास्ट डेट है वो बढ़ा करके अब 15 मार्च कर दी गई है। अंत में हम लोग बात कर लेते हैं संतानवे हजार शिक्षक भर्ती। संतानवे हजार शिक्षक भर्ती के लिए विद्यार्थी लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे थे, चाहे वो प्रयागराज हो चाहे वो लखनऊ हो। अचानक से चुनाव की आचार संहिता लग गई और विद्यार्थियों को लौटना पड़ा लखनऊ से। इको गार्डन में धरना प्रदर्शन चल रहा था। समय समय पर कभी विधानसभा का घेराव, कभी आ, किसी भाजपा कार्यालय का घेराव, कभी कुछ और। लेकिन जब आचार संहिता लग गई तो विद्यार्थियों ने अपना पैटर्न बदल लिया। विद्यार्थी सोशल मीडिया में एक्टिव हो गए और इसके साथ में जो चुना जो नेता हैं उनकी रैलियों में विद्यार्थी टोपी लगा करके जा रहे हैं और वहां पर प्रदर्शन कर रहे हैं। क्योंकि छात्रों के प्रदर्शन पर तो रोक लगा दी जाती है, लेकिन रैलियों पर रोक नहीं लगी हुई है। अगर आप लोग देखेंगे तो ज़बरदस्त रैलियां चल रही हैं, चाहे कोरोना हो या कुछ भी हो, वहाँ पर कुछ भी नहीं है। और इसीलिए आप लोग देखेंगे ये अखिलेश यादव ने अभी अभी थोड़ी देर पहले ये ट्वीट किया है। अखिलेश यादव ये लगभग दस बजकर के पंद्रह मिनट पर ये फेसबुक पर ये पोस्ट किया है। और ये जो इसको हम जूम करके इस टोपी को पढ़ाएंगे तो ये ये, ये जो छात्र आपको दिख रहे हैं जिनके पास बहुत सारी टोपियां लगी हुई हैं, ये इन टोपियों में आप देखेंगे कि संतानवे हजार शिक्षक भर्ती, ये देखिए यहाँ पर ये ये देखिए ये लिखा है संतानवे हजार शिक्षक भर्ती, ये देखिए ये देखिए, ये बहुत सारे जो छात्र हैं वो पहुंचते हैं, जहां भी ये रैलियां होती हैं वो पहुंचते हैं। वो बात अलग है कि योगी आदित्यनाथ भर्तियों के बारे में कुछ भी नहीं बोलते हैं और समाजवादी पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो भर्तियों के बारे में बोलते हैं। तो हालांकि ऐसी बात नहीं है, विद्यार्थी सशंकित समाजवादी पार्टी से भी हैं, क्योंकि समाजवादी पार्टी की जो सरकार की जो नीति है वो विद्यार्थियों को पता है। और बहुत सारे विद्यार्थी मुझको फ़ोन करके पूछते भी रहते हैं कि सर क्या समाजवादी पार्टी आएगी तो एकेडमिक के आधार पर भर्तियाँ होंगी, अगर एकेडमिक पर भर्तियाँ होंगी तो शिक्षा मित्रों का चयन हो जाएगा, क्या केवल शिक्षा मित्र ही चयनित होंगे? तो इस तरीके के बहुत सारे आरोप विद्यार्थी लगाते हैं। इसी तरीके से और भी जहाँ जहाँ रैलियाँ होती है वहाँ वहाँ विद्यार्थी इस तरीके के पोस्टर लेकर के और प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लगातार अब अपना अभियान जारी रखें। कुल मिलाकर के विद्यार्थियों का धरना प्रदर्शन आज भी जारी है, बस तरीका बदल गया है। फिलहाल ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।